बिलास्पर शहर में बुलिट से पटाके बजाने बालों की ख्यार नहीं है। अगर के गुरुद्वारा चौंक, कॉलेज चौंक, बस अड़ा, डियारा सेक्टर, रोडा सेक्टर, सहीत अन्यसानों पर टीमें सिबल ड्रेस में पहुंची हुई थी। ये टीम यहां से आने बाले बुलिट चालकों को चेकिंग के लिए रोका जा रहा था जिसमें अगर किसी भी बुलिट की आवाज पटाका बजाने बाली होती है तो मोके पर ही चलान सहित कारवाई की जा रही है। आपको बता दें कि ये आदेश S.P. दिबाकर शर्मा ने दुपहर केस में जारी किये जिसके तुरंत बात टीमें फिल्ड में उतर आई। गोर तलब है कि यातायात नेमों की उलंगना करने और पटाका बचाते बुलिट पाइक पर अंकुष लगाने के लिए बिशेश चे गरे हैं। बहीं जानकारी प्राप्त हुई है कि पुलिस बुलिट पटाका साइलेंसर बेचने बालों के खिलाब भी कड़ी कारवाई करेंगी। अगर कोई दुकानदार पटाका साइलेंसर बेचता हुआ पाए जाता है तो उसके खिलाब भी नेमा अंसार कारवाई अमल म लाई जाएगी ट्राफिक पुलिस करमचारियों का कहना है कि सिर्फ बुलिट से तेज पटाकी की आवास निकालने पर ही चलान नहीं काटे जाएंगे अगर कोई बहांचालक अपने बहानक के साइलेंसर को मोडिफाई करा कर अजीब अजीब आवासे निकालते हैं तो नियमा उनसार उनके भी चलान काटे जाएंगे उधर बिलास पर S.P. दिबाकर शर्मा ने बताया कि बुलिट साइलेंसर से पटाके बजाने बालों के खिलाफ एक बिशेश टीम का गटन किया गया है अगर कोई भी चालक ऐसा करता हुआ पाय जाता है तो मोके पर ही चलान करने सहि साइलेंसर को निकालने के आदेश जारी किये गए हैं और नहीं के इनके हम चलान काते जारे हैं बारी बास क्यों फद्रह गारा है और कोट बेहरे हैं ये बहुत भी ज्यादा उससे होता है इसलिए इसको जो है पिंट्रोल करने के लिए ये काम हम कर रहे हैं सर इसका कितना चलान देश पर पुलिस के पास जो फाइन है उव एक ह जार रुटे हैं और इसको हम पहले खुलने के लिए बोलते हैं उसके बाद फाइन करते हैं अगर नहीं खोलेंगे तो हम कोड के लिए बेजते हैं और आरसी जोब अपने पास रखते हैं